ITI की सभी सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करने के लिए और सीबीटी एग्जाम पास होने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए दबाएं इस बेल आइकन को।
तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूट्यूब पर और आप लोग देख रहे हैं iTi updates. तो गाइस देखिएगा 2022 के सेकंड ईयर और 2023 के फर्स्ट ईयर वालों का सभी का result यहाँ पर पब्लिश हो चुका है, लेकिन result में अपडेशन की तैयारी अब अब पूरी हो रही है। आप देखेंगे तो आपने फिर से एक बार जाकर जो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया वहाँ से जाकर आप क्या कर सकते हैं, ITI का ये जो नया result आया हुआ है इसकी लिंक मैंने दे रखी है। तो गाइज वहाँ से जाकर आप सीधे देखेंगे तो किन छात्रों का यहाँ पर result ऑन होल्ड के ऊपर है, पेमेंट पेंडिंग है, not eligible for this session के लिए कहा गया है या result पेंडिंग है। ऐसे 3 से 4 ऑप्शंस अभी शो कर रहे हैं अपने result के, जो कि व्यू result के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे के अपडेट्स के लिए हमारे चैनल के साथ टेलीग्राम के थ्रू ज्वाइन हो सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो में आपके result में क्या-क्या अपडेट आया हुआ है और आपको नया result किस तरीके से डाउनलोड करना होगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। तो गाइज आप सभी को पता ही है आपका result किस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पर आ जाना है। आपने लॉगिन करने के बाद आपको ये 3 ऑप्शंस यहाँ पर दिखेंगे, ठीक है। कौन कौन से ऑप्शन है यहाँ पर, सबसे पहले है डैशबोर्ड, उसके बाद आता है ट्रेनिंग डिटेल्स, उसके बाद आता है व्यू result, ठीक है। अब देखिए इनमें से आपको ट्रेनिंग डिटेल के ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, आपकी डिटेल्स यहाँ पर पूरी जानकारी के साथ यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। आप देखेंगे इस छात्र का नाम क्या है उसका यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर एक्शन के ऊपर भी आया हुआ है कि आपकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री क्या क्या है वो भी यहाँ पर दिखाई जाएगी, ठीक है। तो आपको सिंपली कहाँ पर क्लिक करना है, तो इस तीन वाले जो कि यहाँ पर लाइन है उसके ऊपर क्लिक करना है। डैशबोर्ड में अभी तक कुछ डेटा यहाँ पर शो नहीं करा कर, लेकिन करेगा जल्द ही। आपको अप्रूव, आपका अप्रूव result करना है, ठीक है आपके लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, व्यू result के ऊपर आना है और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका क्या हो जाएगा आप देखिएगा। पहले दिन ये चीज़ नहीं दिखा रहा था, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ result दिखा रहा था, आपका नेम, डेटा और सारी। अब देखेंगे तो आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, on hold, your result is on hold, please get in touch with your ITI और एनएसटीआई, ठीक है। ये पहली लाइन का मतलब कि अगर आपका result होल्ड पर है तो आपको ITI के साथ संपर्क बनाना चाहिए। सेकंड वाला ऑप्शन क्या है यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर साफ तौर पर कहा है कि आपकी पेमेंट की अगर फीस पेंडिंग है, क्या है, पेमेंट पेंडिंग है, your CBT fee is not paid, you will be able to log in your account profile to make your CBT fee payment shortly and view the result. आपको अपना फी अभी भर के यहाँ पर अपना result देख सकते हो, ठीक है। थर्ड ऑप्शन हम यहाँ पर देखेंगे, थर्ड ऑप्शन में क्या कहा गया उन्होंने, तो थर्ड ऑप्शन में हम देखेंगे तो not eligible for this session, अगर आपके यहाँ पर अटेंडेंस और फॉर्मेटिव असेसमेंट मार्क नहीं भरे गए हैं तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और result पेंडिंग किन छात्रों का दिखा रहा है, देखिए result pending your CBT practical exam mark are not entered और अप्रूव्ड, तो इन छात्रों का result यहाँ पर पेंडिंग दिखा रहा है, ठीक है। अब देखिए प्रैक्टिकल के एग्जाम्स के मार्क अगर नहीं भरे गए या अप्रूव नहीं करेंगे तो उस रीज़न से ये भरा गया। अब देखिएगा जिन छात्रों का फोटो यहाँ पर मिसिंग है, अब देखिए प्लीज़ मिसिंग फोटो मिसिंग क्या है, देखिए please update your photograph immediately by visiting your ITI, please note that that failure to do so will Result in the non generation of your marksheet, आपका रिजल्ट और मार्कशीट जब जिस दिन जनरेट होंगे उस दिन आपके ऊपर यहाँ पर क्या नहीं आने वाला, तो फोटो वगैरह नहीं आएगा आए आने वाला, और इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपके हॉल टिकट के ऊपर फोटो नहीं आया हुआ था एग्जाम देते समय, तो यहाँ पर आपको क्या कर देना है, आपको यहाँ पर जाकर आपका यहाँ पर आपका फोटो सबमिट कर देना, ठीक है। अब यहाँ तक तो सारी चीज़ें सही है, ठीक है। इसका पैरा नंबर यहाँ सब देखेंगे, रिमार्क भी यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, रिमार्क भी कुछ नहीं आ रहा। तो आपको सिंपली यहाँ पर इतना ही दिख रहा है, आपको सिंपली ऊपर जाना है रिजल्ट के ऊपर, ठीक है। अब व्यू रिजल्ट के ऊपर हम जाएंगे तो यहाँ पर देखिएगा क्या क्या चीज़ें दिखा रहा है, ठीक है। अब देखिए रेगुलर छात्र है, इसकी सारी डिटेल दिखा रहा है। ये छात्र अगर फेल होता है तो भी फेल है, ठीक है। जिन जिन छात्रों के यहाँ पर आप देखेंगे नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर एक नोट आने वाला था, ये भी यहाँ तक अभी तक अपडेट नहीं होने हो रहा है, ये अपडेट होना चाहिए। इसके बाद आप देखिए रिजल्ट फिफ्टीन सितंबर का आया, लगभग सात दिन के अंदर आपके मार्कशीट जनरेट होना शुरुआत हो जाएंगी। कहाँ पर कितने दिन में होंगे, सात दिन में आपके क्या हो गए होने वाले हैं, मार्कशीट जनरेट यहाँ पर होने वाले। तो यहाँ पर देखिएगा इस इस वीडियो में आपको ये, अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और जैसे रिजल्ट सबसे पहले कॉलेज में आएंगे, कॉलेज में आते ही मैं आपको यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको दे दूंगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी आपके लिए। तो अगर गाइज अगर आपका कुछ प्रॉब्लम आता है तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए, हम इसके ऊपर तो यहाँ पर आपको मैं जानकारी दे दूंगा। तो गाइज आगे के अपडेट्स के लिए हमारे चैनल का जो ग्रुप का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन है, वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम में सारी की सारी जानकारी आपको वहाँ पर मिल जाएगी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अगर कुछ अगर आपको कुछ और प्रॉब्लम आ रही है तो टेलीग्राम सॉरी डिस्क्रिप्शन में जो कमेंट बॉक्स है उसमें आप यहाँ पर कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक बाय गाइस, जय हिंद जय भारत।